हेलो एब्रीवन, वेलकम टूवर यूट्यूब चैनल, सट्राइड यू नॉलेज, आज हम कवर करेंगे 28 और 29 जुलाई के important current affair, चलो फिर आज की वीडियो शुरू करते हैं, आज का हमारा पहला question है, विच कंट्री टॉप दी, वर्ल्ड अतलेटिक्स चैंपियनशिप्स 2022, तो वर्ल्ड अतलेटिक्स चैंपियनशिप्स 2022 में, कौन सी कंट्री टॉप पर रही, यूनाइटे स्टेट्स, इथोपिया, जमाइका, इंडिया, तो इस question का right answer है, यूनाइटे स्टेट्स, the world athletics championships were held in America for the first time, तो world athletics championship 아메리का में first time हुई, इंडिया came up at number 33 overall and fourth in Asia, तो इंडिया overall 33 number पे रहा और एशिया में fourth number पे, एशिया में फर्स नंबर पे रहा चाइना, साकिन पे जपान, थर्ड पे कजाकिस्थान ये ओवराल मेलेटली है फर्स नंबर पे युनाइटेस्टेट रहा, साकिन पे इथोपिया, थर्ड पे जमाइका और इंडिया रहा ओवराल 33 नंबर पे हमारा नेक्सक्वाश्चन है तो किस जुनिए इंडिया इंस्टूट आफ आयूरवेदा में वाल रक्षा मॉवाई लाइप लौश किया है तो इस क्वेशन का राइट आंसर है सर्वननन्दा सोनोबाल तो इस एप का एम है कि आयुरुवेदिक इंटर्वेंचन के थुरू पैडिया ट्रिक प्रिवेंटिव हेल्थ केर के वारे में पेरेंट्स को अवेर्नेस प्रोवाइड करना है आयुष मनिस्टर आसो इन्योरिट दह वैकसिनेशन सेंटर फॉर चिल्डन एड़ अल इंडिया इंस्स्टूट आफ आयुरुबेदिक तो आयुष मनिस्टर ने अखिल वार्तिय आयुरुदिक सतान में बच्चों के लिए बैकसिनेशन सेंटर वी उद्गाडन किया आल इंडिया इंस्टूट आफ आयुरवेदिक ये फाउंड हुआ था 2015 में इसके डिरेक्टर है डाक्टर तनुजा नेसारी हमारा नेक्स क्वेशन है इन जुलाई 2022 हुईजा रिचस्ट बूमेन इंडिया विदे वैल्थ आफ 84,330 करोड तो जुलाई 2022 में 84,330 करोड की वैल्थी के साथ इंडिया की फर्स्ट रिचस्ट बूमेन कौन बनी रोश्नी नदार, सावीतरी जिंदल, फालगोनी नायर, कीरन मजूमदार शाह तो इस क्वेशन का राइट आंसर है रोश्नी नदार रोश्नी नदार मलहोतरा, the chairperson of HCL Technologies is the richest woman in India with a wealth of 84,330 करोड तो HCL की chairperson रोश्नी नदार मलहोतरा, 84,330 करोड की वैल्थ के साथ इंडिया की सबसे अमीर महिला वनी हमारा next question है, which city is hosting the 44 chess Olympiad starting from 28 July 2022 तो 23 July 2022 से start होने वाली 44 chess Olympiad की मेजवानी कौन सी city करेगी वैंगलूरू, चनेई, हैदरवाद, मुंबई तो इस question का right answer है, चनेई 189 countries from around the world will participate in this competition तो इस competition में 189 countries around the world participate करेंगी थंबी is the official mascot of the 44th chess Olympiad तो थंबी 44th chess Olympiad का official mascot रहेगा हमारा next question है, which country is going to host the ICC 2025 Women's ODI World Cup तो ICC 2025 Women's ODI World Cup की host कौन सा देश कर रहा है इंडिया, जापान, उस्टेलिया, श्री लंका तो इस question का right answer है, इंडिया इंडिया विल होस्ट दा 2025 ICC Women's Cricket World Cup को host इंडिया करेगा इंडिया विल विल वी दा होस्ट आफ दी वोमेंस टूर्नमेंट तो यह फोर टाइम है जब इंडिया इस टूर्नमेंट को host करेगा पहले इंडिया ने होस्ट दिया था 1978 को, 1997 को, 2013 को और अब करेगा 2025 में हमारा next question है वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे इस अब्जर्व आन विच दे तो वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे किस दिन मनाय जाता है 27 जुलाई, 28 जुलाई, 29 जुलाई, 30 जुलाई 98 जुलाई, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे रिमाइड अस तो स्टॉब the miseuse and overuse of natural resources तो वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे natural resources के ओवर्यूज को और मिस्चूज को स्टॉब करने में हमें रिमाइड करवाता है हमारा next question है जुलाई 2022 में कौन सी स्टेट गोवर्मेंट पराइमरी स्कूल स्टूडन के लिए चीप मनिस्टर ब्रेकफास स्कीम शुरू की है करनाटिका, तमिल नाडू, आसाम, गुजराद तो इस question का right answer है तमिल नाडू तमिल नाडू गोवर्मेंट issue and order to implement the first phase of the Chief Minister's Breakfast Scheme at 1545 गोवर्मेंट प्राइमरी स्कूल स्कूल तो तमिल नाडू के CM तमिल नाडू की गोवर्मेंट ने 1545 गोवर्मेंट प्राइमरी स्कूल में Chief Minister's Breakfast Scheme का first phase implement करने का order issue किया है हमारा next question है in July 2022 which country approved its first homegrown covid antiviral pill तो जुलाई 2022 में किस country ने अपनी first homegrown covid antiviral pill को मज़जूरी दी है इंडिया चाइना जापान कैनडा तो इस question का right answer है चाइना चाइना अप्रूब्स first homegrown covid antiviral pill तो चाइना ने first homegrown covid antiviral pill को अप्रूब किया है आज का lecture हमारा वस इतने दकी था अगर आपके लिए ये lecture तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं फिर next lecture में thank you and have a good day